हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में 22 और 23 जुलाई के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, किसने द गुलबेंकियन अवार्ड जीता है? ऑप्शंस हैं मलाला यूसुफजई, सचिन अवस्थी, ग्रेटा थनबर्ग या बायंसे। तो ग्रेटा थनबर्ग ने द गुलबेंकियन अवार्ड जीता है। ये मात्र सत्रह साल की हैं, जो क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट हैं। ये इस अवार्ड का पहला संस्करण है। इस अवार्ड के तहत इन्हें एक मिलियन यूरो दिए गए हैं, जो ग्रेटा थनबर्ग क्लाइमेट चेंज के लिए जो संस्थान काम कर रहे हैं उनको ये धनराशि डोनेट। इसमें और दूसरे ऑप्शंस के बारे में बात करें तो हाल ही में मलाला यूसुफजई दिवस 12 जुलाई को मनाया गया था और सचिन अवस्थी को हाल ही में ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड मिला था और पॉप स्टार बायंसे को बेट 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में global direct selling 2019 retail sales report में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस हैं फिफ्टींथ, सिक्सटींथ, सेवनटीन्थ या एटीन्थ। तो global direct selling 2019 retail sales report में भारत की रैंक पंद्रहवीं है। World federation of direct selling association ने इस रिपोर्ट को जारी किया है, जिसमें हमारे भारत ने 2.47 बिलियन यूएस डॉलर की डायरेक्ट सेलिंग की है, जिससे 12.1 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। इस रैंक में टॉप पर अमेरिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने भारतीय सेना को किस नाम से सटीक निगरानी के लिए ड्रोन सौंपा है? ऑप्शंस हैं चक्र, धर्म, भारत या अर्जुन। तो हाल ही में डीआरडीओ ने भारतीय सेना को भारत नाम से सटीक निगरानी के लिए ड्रोन सौंपा है। इसे पूर्वी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नज़दीक ऊंचाई वाले क्षेत्रों और पहाड़ी पर निगरानी करने के लिए दिया गया है। डीआरडीओ की बात करें तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म है defence research and development organisation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इस समय इसके चेयरमैन हैं जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जुआन मार्से का निधन हो गया, ये क्या थे? ऑप्शन है।
साइंटिस्ट, नॉवलिस्ट, फुटबॉलर या सोशल एक्टिविस्ट। तो हाल ही में जुआन मार्से का निधन हो गया, ये एक नॉवलिस्ट थे। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी नॉवलिस्ट सही है, ये स्पेन के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झंडा अंगीकरण दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 20 जुलाई, 21 जुलाई, 22 जुलाई या 23 जुलाई। तो झंडा अंगीकरण दिवस हर साल 22 जुलाई को मनाया जाता है। इसी दिन 1947 को हमारे भारतीय झंडे को नेशनल फ्लैग घोषित किया गया था। उस समय झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी जी थे। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी 22 जुलाई सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्पेसएक्स ने किस देश के पहले सैन्य उपग्रह एनेसिस सेकंड को लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं यूएसए, साउथ कोरिया, फ्रांस या यूएई। तो साउथ कोरिया के पहले सैन्य उपग्रह एनेसिस सेकंड को स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। इसे स्पेस एक्स स्टेशन से फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया गया है। इस इस लॉन्च के साथ ही South Korea military communication satellite वाला दसवां देश बन गया है। स्पेस एक्स की बात करें तो स्पेस एक्स की स्थापना 2002 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएसए में है और स्पेस एक्स के सीईओ और संस्थापक एलोन मस्क हैं। और साउथ कोरिया की बात करें तो साउथ कोरिया की राजधानी सियोल है और इस समय प्रेसिडेंट हैं Moon Jae in. Next question है, रमेश बाबू को किस बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं Central Bank of India, Karur Vysya Bank, Indian National Bank या बैंक ऑफ बड़ौदा। तो हाल ही में रमेश बाबू को करूर वैश्य बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। करूर वैश्य बैंक की स्थापना 1916 में हुई थी। इसका मुख्यालय तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने ध्रुवास्त्र का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, ये क्या है? ऑप्शंस हैं assault rifle, grenade launcher, air cruise missile या anti tank guided missile. Dhruvastra एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। इसी का अभी डीआरडीओ ने सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो इसमें इसका उत्तर option D anti tank guided missile सही है। इसे हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जाता है। ये नाग मिसाइल की ही तरह है। ये third generation anti tank missile है और इसे डीआरडीओ ने विकसित किया है। अगला प्रश्न है, ICC T twenty world cup को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? ऑप्शंस हैं 2021, 2022, 2023 या 2025। तो ICC T twenty world cup को 2022 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी 2022 सही है। आईसीसी की बात करें तो आईसीसी का full form international cricket council है। इसकी स्थापना 1909 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर दुबई में है और वर्तमान में आईसीसी के सीईओ मनु साहनी हैं। लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच इमरजेंसी मेडिकल सर्विस शुरू की गई है? ऑप्शन है भूटान, श्रीलंका, मालदीव्स या बांग्लादेश। तो हाल ही में भारत और मालदीव्स के बीच इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज शुरू की गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी मालदीव्स सही है। मेडिकल सर्विसेज की बात करें तो अभी हाल ही में सेशल्स, मॉरिशस, मालदीव्स और कोमोरोस इन देशों में मेडिकल सुविधा, आयुर्वेदिक दवाएँ प्रदान करने के लिए और खाद्य पदार्थ आपूर्ति के लिए ऑपरेशन सागर भारत ने शुरू किया था। और हाल ही में मालदीव्स में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत ने ऑपरेशन समुद्र सेतु शुरू किया था। मालदीव्स की बात करें तो मालदीव्स की राजधानी माले है और प्रेसिडेंट इब्राहिम मोहम्मद सोली है। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.